किसान भाइयों, आज की शानदार वीडियो में मैं आपको एक ऐसे पशुपालक से मिलवाऊंगा जो कि पशुपालन से तीन तरीके से फायदा लेता है, तीन तरीके से मुनाफा लेता है। रोजाना डेढ़ क्विंटल दूध डाल के पाँच सात हजार रुपए का रोजाना का मुनाफा कमाता है और दूसरे तरीके से मुनाफा कमाता है पशु बेच के, दो से लेके पाँच हजार मार्जिन पे पशुओं का व्यापार करता है। डेली एक से दो पशु बेच देता है, यानी कि डेली का उसको पाँच से आठ दस हजार रुपए तक पशु सेल परचेज से मुनाफा हो जाता है। और तीसरा मुनाफा होता है ब्रीडिंग से, यानी कि जो पशुओं को गाभिन कराता है, अच्छे सीमन से करवाता है, अच्छा पशुओं को तैयार करता है और उससे उसके बच्चे अच्छे मुनाफे पे बिक जाते हैं। और दस लीटर से लेके बाईस तेईस लीटर तक की भैंसें रखता है, बुल भी तैयार कर रहा है, कंप्लीट फायदा लेना जिसे हम कहते हैं पशुपालन से। तो आप इस पशुपालक से सीख सकते हैं, डिटेल में चर्चा करेंगे। चलो दोस्तों शुरू करते हैं। जो दोस्त पहली बार आए वो चैनल को सब्सक्राइब करें, जो फेसबुक पे देख रहे हैं वो फॉलो करना ना भूलें। ये हमारे पशुपालक का शानदार घर है और घर के साथ में ये पशुओं का शानदार फार्म है। तो इनके फार्म के आपको आज दर्शन करा देते हैं। ये इधर काफ है, काफ की अभी बालों की कटिंग कर रखी है। इधर कुछ गाय भी हैं, भैंस भी हैं। तो यहाँ पर आपको अच्छे से अच्छा पशु भी मिलेगा और गंदे से गंदा पशु भी मिलेगा। गंदा इन द सेंस कि कम दूध वाला।
सर मेरा नाम कमलजीत सिंह है, गांव बरनाला, जिला Ambala.
तो उत्तर हरियाणा से है जहां पर मुर्रा ना के बराबर है। तो सर लेकिन पशुपालन की जितने भी फील्ड हैं सभी से इनकम लेते हैं, जिस जिस तरीके से इनकम ली जा सकती है उस तरीके से इनकम ले रहे हैं। तो सर आप कैसे कैसे आमदनी लेते हैं, आपका पशुपालन का क्या बिजनेस है सर?
सर पशुओं से सबसे पहले तो हम इनका दूध सेल करके अच्छी इनकम प्राप्त करते हैं। हमारा तकरीबन सवा से डेढ़ क्विंटल के आसपास दूध सेल होता है डेली, जो कि भैंस का हमारा पैंसठ रुपये रेट है और गाय का पचास रुपये है।
जी जी। आम लोग, आम पशुपालक कहते हैं उनका दूध इस रेट पे सेल नहीं होता, तो आप कैसे सेल कर पाते हैं?
सर ये हम सीधा कस्टमर को दूध बेचते हैं जी, ना ही किसी डेयरी में, ना ही किसी दूध वाले को डाल के, सीधा कस्टमर को देके अपना पूरा रेट लेते हैं जी उनसे।
जी जी जी। आप खुद आते हो आप डाल के दूध?
हाँ, मैं खुद सप्लाई करता हूँ जी दूध, कुछ हमारे यहाँ डेयरी से लेके जाते हैं जी लोग।
बिल्कुल ठीक है।
हाँ जी।
तो यानी कि आप डेढ़ क्विंटल के आसपास रोजाना सेल करते हैं।
हाँ जी, हाँ जी सर।
बिल्कुल। तो डेली का आपको दस से बारह हजार का, पंद्रह हजार तक का दूध आप सेल कर देते हैं, दस हजार तक।
हाँ, वो ये है कि अब खर्चा ज़्यादा होने की बजाय जी फीड वगैरह का थोड़ा मुनाफा पहले जैसा नहीं रहा, पर चलो फिर भी जिस रेट पे हमारा दूध सेल होता है जी वो रेट ठीक है जी, इसलिए हमें कुछ उसमें इनकम प्राप्त होती है जी।
जी जी
हाँ जी, हाँ जी।
बिल्कुल, पंद्रह से बीस रुपए प्रति लीटर आराम से बच जाता है।
हाँ हाँ जी, हाँ, हमें इनकम प्राप्त हो जाती है जी उससे।
बिल्कुल, जैसे हमने एक दिन हिसाब भी लगाया था, पहले फिफ्टी फिफ्टी बचता था, लेकिन अब सिक्सटी परसेंट खर्चा हो रहा है, फोर्टी परसेंट के आसपास मुनाफा आता है।
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी, वो भी उससे भी बहुत कम जी, क्योंकि महंगाई इतनी हो चुकी है जी अब।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ जी, हाँ जी।
तो ये तो काम आपका सुबह शाम का है सर।
हाँ जी।
बिल्कुल। तो और और कैसे कैसे मुनाफा लेते हो आप?
सर दूध का काम हमारा सवेरे और शाम का है जी।
जी।
उसके बाद दिन में हमारा पशुओं का सेल परचेज का काम है जी।
जी जी।
पशु ला के हम डेली एक या दो पशु खरीद के बेचते हैं जी।
जी जी।
उसमें जो दो चार पाँच हजार मुनाफा मिलता है जी, वो हमारी अलग इनकम है दूध से जी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और जो हमारे घर नहीं बिका पशु खड़ा भी है जी, सही पशु देख के लेते हैं जी, बारह चौदह सोलह लीटर वाला यहाँ से जो हमारे इलाके में बिक्री करता है जी, वो पशु देख के लेते हैं।
जी जी। बिल्कुल।
अगर नहीं बिक्री होगा पशु इतने, वो हमें अपने दूध से इनकम देगा जी।
जी। जी जी।
हाँ जी।
यानी कि आपके पास कोई पशु आता है, अगर वो सेल हो जाता है तो उससे भी मुनाफा हो गया जो होना था, अगर नहीं सेल बिल्कुल।
हाँ जी, हाँ जी। अगर नहीं सेल हुआ तो उसके दूध से हमें कुछ ना कुछ इनकम डेली मिलती है जी।
बिल्कुल।
हाँ जी।
लेकिन सर सेल परचेज में लोग ये कहते हैं कि मान के चलो पांच पशुओं पे एक आपको मुनाफा हुआ, एक गलत भैंस आपको मिल जाती है जो सारा मुनाफा खा जाती है। कोई ऐसा एक्सपीरियंस अपना भी रहा है?
नहीं सर, ऐसा बहुत कम जी।
बिल्कुल, आपका आपका एक्सपीरियंस बढ़िया हो गया।
हाँ, महाराज की कृपा से जो भी है ठीक चलता आ रहा है जी अब तक, बढ़िया बिल्कुल।
एक्सपीरियंस है आपको, अच्छा एक्सपीरियंस है।
हाँ जी, हाँ जी।
बिल्कुल।
पंद्रह सोलह साल से है जी हमारा काम ये मेरा, जिसमें चलो बंदे को काम कर करके अपने आप सारा ज्ञान धीरे धीरे पता चल जाता है।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ जी, हाँ जी।
और तीसरे तरीके से कैसे आमदनी लेते हो जी आप?
सर दूध और व्यापार के साथ साथ हमारा जो हमारी भैंसों है ब्रीडिंग का काम वो धीरे धीरे चल रहा है जी।
जी जी।
अगर ब्रीडिंग से आप अच्छे सीमन का चुनाव करके अच्छे बच्चे लेंगे, उससे मैं मानता हूं आपको हमारे इलाके में जो बच्चा नॉर्मल होता है जी, उससे हमारा तीन गुना महंगा बच्चा बिक्री होगा और वो तैयार होगा, उसके रिजल्ट भी उनसे अलग आएंगे जी बहुत।
जी जी जी। जी जी। बिल्कुल। बिल्कुल। नॉर्मल बच्चा कितने रेट में बिकता है और आप अपना बच्चा कितने?
नॉर्मल तो यहाँ पे जी पाँच हजार, सात हजार, दस हजार का बच्चा बिकेगा।
बिल्कुल।
हमारे पास जो छोटी कटिया भी सेल होगी जी आठ दस महीने की, वो पैंतीस हजार से शुरू हो जाती है जी, पैंतीस से लेके साठ तक, वो उसके ब्रीड पर है जी, डिपेंड करता है।
जी। ठीक है जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो आप ब्रीडिंग पे काफ़ी फोकस करते हो?
हाँ जी, हाँ। हाँ जी, हाँ बिल्कुल। ब्रीडिंग, ब्रीडिंग से ही सारा आगे जो है जी सिस्टम मुनाफे वाला वो ब्रीडिंग से ही चलेगा।
बिल्कुल। एक तो सर सेल परचेज के लिए आप कितने लीटर की भैंस रखते हैं और पर्सनल ब्रीडिंग के लिए कितने लीटर की भैंस है आपके पास मौजूदा Farm में?
सर मेरे पास जो मैंने अपने घर में रखे हुए हैं भैंसे, वो 18 से साढ़े बाईस लीटर तक की भैंसें मैंने रख रखी हैं जी।
जी जी। बिल्कुल, एट ए टाइम अभी।
हाँ जी, हाँ जी, अब भी एट ए टाइम। और जो बिक्री के लिए मैं भैंसे लेके आता हूँ वो हमारे यहाँ 10 से लेके 16, 17, 18, 20 लीटर तक, वो तो चलो कभी-कभी होती है, वैसे सौ 10, 12, 14, 16 तक की।
जी जी। सौ सोलह। ये किस कीमत पे होती है जी भैंसे? दस सोलह।
हमारे यहाँ बिक्री के लिए जी माल जो नॉर्मल है जी 60 से लेके एक 10 15 तक ऐसी भैंसें सेल होती हैं।
काफ का सर काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखते हैं, एक से बढ़ के एक काफ है। तो सर मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आपके पास टोटल पशु कितने हैं?
सर हमारे पास तकरीबन 30 से 35 पशु अपने घर के जी, और 5-6 भैंसें बिक्री की रहती हैं जी हमारे पास।
बिल्कुल। तो मैं अगर मोटा सा अंदाज़ा लूँ कि आप पर पर मंथ अगर अपने सारे काम से आप कितना मुनाफा ले पाते हैं सर?
हाँ जी। सर ये वैसे आइडिया तो नहीं लगाया जी कभी, पर यानी कि अच्छा मुनाफा प्राप्त हो जाता है जी एक महीने में हम।
जी जी। बिल्कुल।
हाँ हाँ जी हाँ।
तो आप पशुपालन कर रहे हो, इसको किसी नौकरी से, प्राइवेट काम से या किसी से आप कितना बेहतर मानते हो?
सर देखो, ये अपने हाथ का काम है जी।
जी।
हाँ, अपने हिसाब से करना है। अगर हम अच्छे उसमें यानी कि चल के अच्छे पशुओं का चुनाव करके या अच्छी ब्रीडिंग पे काम करेंगे तो इसमें मुनाफा ही मुनाफा है सर।
जी। जी। तो सर आपने समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद जी, thank you.
धन्यवाद जी सर।